खबर Samay Jagat में आपका स्वागत है। मैं हर्षिता जौहरी। आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर। देवास जिले के खातेगांव में तीन दिवसीय नानी बाई का मायरा का रसपान संत सुश्री मुक्तामणि तिवारी के द्वारा भक्तों को रसपान कराया गया। इस दौरान उन्होंने कहा कि मां बाप की कमी इस संसार में कोई पूरी नहीं कर सकता। जन्म देने वाली एक माँ ही ऐसी है जो अपनी संतान के लिए हमेशा अच्छा सोचती है, लेकिन इस कलयुग में अब पुत्र माँ बाप को वृद्धा आश्रम पहुंचाने लगे हैं। यह सनातन धर्म के लिए बहुत चिंता का विषय है। आगे बताया कि आप बच्चों को स्कूल कॉलेज भेजें, लेकिन इस प्रकार की दिव्य कथाओं में भी साथ मिलाएं ताकि उन्हें ज्ञान के साथ संस्कार भी मिले। बच्चे पढ़ लिख कर बड़े तो हो जाते हैं, लेकिन उन्हें संस्कार की मर्यादा नहीं रहती। बचपन से संस्कार डालो तो बच्चा बड़ा होकर संस्कारी बनेगा। नानी बाई का मायरा कथा के अंतिम दिवस हजारों की संख्या में लोग पहुंचे। नानी बाई का मायरा कथा के अंतिम दिन बैलगाड़ी में सवार होकर सांवरिया सेठ एवं नरसिंह मेहता मायरा का सामान लेकर डाक बंगला कथा स्थल पर पहुंचे, जहां चारों ओर बैंड बाजे, ढोल नगाड़े और आतिशबाजी की आवाज सुनाई दे रही थी। बैलगाड़ी में मायरे का सामान भरा था। नरसिंह मेहता के सोलह सूर्या और सांवरिया सेठ स्वयं राधा रुक्मणी के साथ कथा स्थल पर छप्पन भोग लेकर छप्पन करोड़ का मायरा लेकर पहुंचे। चारों ओर सांवरिया सेठ के जयकारों की गूंज सुनाई दे रही थी। दूर दूर से कथा में पहुंचे श्रद्धालु कथा का रसपान कर रहे थे। कथा के दौरान क्षेत्र के विधायक पंडित आशीष शर्मा ने भी व्यासपीठ का पूजन किया। कथा में क्षेत्र के विद्वान भगवताचार्य पंडित कैलाश तिवारी, पंडित राजेश व्यास, पंडित लोकेश कृष्ण शास्त्री, पंडित धर्मेंद्र व्यास, पंडित गौरी शंकर तिवारी, पंडित मनमोहन व्यास, पंडित रुद्र मोहन व्यास, पंडित राजीव पाठक सहित अनेक विद्वान कथा का श्रवण करने पहुंचे।
गुरुदेव दादा भाई की आसीम कृपा से जगत कल्याण के जो कार्यक्रम उनके मार्गदर्शन और सानिध्य में पूरे देश भर में चल रहे हैं, उसी में, उसी श्रृंखला में दादाजी सेवा भक्त मंडल खातेगांव के द्वारा जन सहयोग से तीन दिवसीय नानी बाई का मायरा हमारे क्षेत्र की गौरव संत सुश्री मुक्तामणि तिवारी जी के मुखारबिंद से यहाँ पर रसपान कराया गया।
खबर Samay Jagat के लिए खातेगांव से राकेश अजमेरा की रिपोर्ट।
पर Samay Jagat, एक संदेश पूरा देश।